नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे एससीओ तो ठीक है, लेकिन सार्क को भी फिर से खड़ा करने के प्रयास होने चाहिए। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले, ताकि हर रोज़ आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सके। उजबेकिस्तान के समरकंद में 15-16 सितंबर को शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य राष्ट्रों का जो शिखर सम्मेलन होने वाला है, वह दक्षिण और मध्य एशिया के राष्ट्रों के लिए विशेष महत्व का है। यूं तो यह संगठन 2001 में स्थापित हुआ था, लेकिन इस बार इसकी अध्यक्षता भारत करेगा। अपने अध्यक्षीय कार्यकाल में अब भारत को अन्य राष्ट्रों के साथ चीन और Pakistan से भी सीधे-सीधे बातचीत करनी होगी। शायद यह भी बड़ा कारण रहा हो कि चीन और भारत ने मिलकर पूर्वी लद्दाख से अपनी सेनाएं पीछे हटाने की घोषणा की है। यह शिखर सम्मेलन उजबेकिस्तान के ऐतिहासिक शहर समरकंद में होने वाला है। समरकंद का भारत से गहरा संबंध रहा है। समरकंद का बड़ा ऐतिहासिक महत्व है। यूं तो ताशकंद में प्रधानमंत्री लालबहादुर शास्त्री गए थे। भारत-पाक समझौते के बाद 1966 में वहीं उनका निधन हो गया था। प्रधानमंत्री नरसिंहराव ताशकंद के साथ-साथ समरकंद भी गए थे। उनके कुछ दिनों तक मुझे भी वहां रहने का मौका मिला था। समरकंद के इस सुंदर शहर में यदि इन पड़ोसी राष्ट्रों के बीच विश्वसनीय सद्भाव कायम हो जाए तो इनके बीच चल रहा कूटनीतिक और राजनीतिक समर बंद हो सकता है। समरकंद में Pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ, चीन के शी जिनपिंग और भारत के नरेंद्र मोदी की सामूहिक भेंट के अलावा यदि द्विपक्षीय भेंट हो गई तो उसके परिणाम काफ़ी सकारात्मक हो सकते हैं। इन तीनों देशों के नेताओं की भेंट हुए अब तीन साल हो गए हैं। इस बीच भारत के संबंध इन देशों के साथ काफ़ी खटाई में पड़ गए हैं। शंघाई सहयोग संगठन के इस समय आठ सदस्य हैं: चीन, भारत, रूस, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan और Pakistan. इसके चार पर्यवेक्षक राष्ट्र हैं Iran, Afghanistan, Belarus और Mongolia. छह राष्ट्र इसके साथ संवाद भागीदार यानी कि डायलॉग पार्टनर हैं। इसमें मिस्र, सऊदी अरब और कतर भी शामिल होना चाहते हैं। इस संगठन का मुख्य लक्ष्य मजहबी कट्टरवाद, आतंकवाद और जातीय अलगाववाद से लड़ना है। इसका उद्देश्य आपसी सहयोग बढ़ाना भी है।
ये सब लक्ष्य भारत के ही हैं और भारत इन्हें साकार करने में सदा सक्रिय रहता है। मेरी राय ये है कि यह संगठन जितना बड़ा बनता जा रहा है, इसकी लक्ष्य प्राप्ति उतनी ही पतली होती जा रही है। फिर भी इसकी उपयोगिता तो है ही, लेकिन हम जरा सोचें कि दक्षेस यानी कि सार्क तो ठप पड़ा है और हम इस विरल संगठन के ज़रिए कितने आगे बढ़ पाएंगे। इसके लक्ष्य भी सीमित हैं, इसे चलने दें, लेकिन इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि सार्क को फिर से जिंदा करना। वह सात साल से मृत पड़ा हुआ है। मैं तो चाहता हूं कि सार्क के आठ सदस्य देशों को आठ नए राष्ट्रों को जोड़कर एक बड़ा पीपल्स सार्क खड़ा करना चाहिए, ताकि पांचों मध्य एशियाई गणतंत्र म्यांमार, मॉरिशस और Iran भी इसमें जुड़ जाएं और आराकान से खुरासान तक का आर्यवर्त का यह इलाका यूरोपीय संघ से भी अधिक मजबूत बन जाए। समरकंद में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसकी पहल करें तो इन देशों में युद्ध और संघर्ष की आशंकाएं सदा के लिए निरस्त हो जाएं। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे विस्तृत जानकारी। जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।